om shanti. आज दिनांक 21 august 2022 अव्यक्त बाप दादा ने रिवाइज कोर्स 2 मार्च उन्नीस सौ बानवे को हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। बाप दादा वरदान में बोले, विशेषताओं के संस्कारों को अपनी नेचर बनाए साधारणता को समाप्त करने वाले मर जीवा भव। आज पिता परमात्मा हम आत्माओं को मर जीवा भव का वरदान देते। वरदान में बाबा कहते, विशेषता के संस्कारों को अपनी नेचर बनाए साधारणता को समाप्त करने वाले मर जीवा भव। डिटेल में बाप दादा कहते, जैसे किसी की कोई भी नेचर होती है तो वह स्वतः ही अपना काम करती है, सोचना व करना नहीं पड़ता। अर्थात बाप दादा बच्चों को सदा श्रीमत देते कि पुराने संस्कारों को भस्म करो योग अग्नि से, और जो नए संस्कार पिता परमात्मा तुम में भरते हैं, अर्थात जिस ज्ञान गुण तथा शक्तियों से तुम्हें सजाते हैं, उसे रोज अभ्यास में लाओ, उनका प्रयोग करो, प्रयोगी आत्मा बनो कि ऐसा हो जाए कि सब पुराने संस्कार भस्म हो जाएं और नई विशेषताओं से भरे संस्कार नेचुरल नेचर बन जाएं। जैसे सतयुग में देवी देवताओं की नेचुरल नेचर देखते हैं, उन पर लोग आकर्षित होते हैं, उन्हें लोग पूजन गायन के योग्य समझते हैं। ऐसे ही बाबा कहते, तुम बच्चे स्वयं भगवान की संतान हो, श्रेष्ठ ऊंचे ते ऊंची ब्राह्मण आत्मा हो, तो तुम्हारा नेचुरल नेचर देवताओं समान होना चाहिए। ऐसे विशेषता के संस्कार भी नेचर बन जाए और हर एक के मुख से, मन से यही निकले कि इस विशेष आत्मा की नेचर ही विशेषता है। तो कैसी भी आत्माओं के संपर्क में, संबंध में आए तो उन आत्माओं को यह दिखाई दे, प्रत्यक्ष प्रमाण दिखे कि जरूर इन्हें भगवान ने विशेष आत्मा बनाया है, विशेषताओं से सुसज्जित किया है। तो बाबा जो गुण ज्ञान तथा शक्तियां प्रदान करते हैं, उनकी प्रत्यक्षता कराकर बाबा सदा कहते, तुम बच्चे हीरो पार्टधारी आत्मा हो, बेहद के स्टेज पर पार्ट बजा रहे हो, तुम जैसा पार्ट बजाते हो वैसा ही दूसरे बजाएंगे। तो उसमें विशेषताएं दिखाई दें, हमारे गुण ज्ञान तथा शक्तियों की प्रत्यक्षता हो, जिससे सभी आत्मा यह कहें कि ये कोई विशेष आत्मा विशेषताओं से भरी हुई है। साधारण कर्म की समाप्ति हो जाए तब कहेंगे मर जीवा। साधारण से मर गए, विशेषता में जी रहे हैं, संकल्प में भी साधारण ना हो। स्वयं भगवान की संतान हम शालिग्राम आत्माएं हैं। हम ऐसी ब्राह्मण कुलभूषण आत्माएं हैं जिन्हें स्वयं भगवान सिलेक्ट करता है और कोई ना कोई विशेषता देखकर जरूर सिलेक्ट करता है। तो उन्हीं विशेषताओं को प्रत्यक्ष करना, बाप जो हमें लक्ष्य देते हैं उस लक्ष्य के समान लक्षण को धारण कर उसकी प्रत्यक्षता करना, यही बाबा कहते मरजीवा जन्म है। क्योंकि साधारण जन्म तिरसठ जन्मों से जीते आ रहे हो, पुराने प्रथाओं में, पुराने संस्कारों में नीचे ही गिरते जा रहे हो। अब बाबा आते हैं, हम बच्चों को ब्रह्मा मुख वंशावली संतान बनाते हैं और गुण ज्ञान तथा शक्तियों से रोज हमारा श्रृंगार करते हैं। तो बाबा की यही श्रीमत कि जो भी विशेषता है उसे नेचुरल नेचर बनाओ, संकल्प में भी साधारण ना हो, विशेष हो। जो सर्व आत्माएं कहें कि विशेषताओं से भरी हुई विशेष आत्माएं हैं। स्लोगन में बाबा कहते समर्थ आत्मा वह है जो किसी न किसी विधि से व्यर्थ को समाप्त कर दे। समर्थ आत्मा वह है जो किसी न किसी विधि से व्यर्थ को समाप्त कर दे। अर्थात बाबा आकर हम बच्चों को समर्थ भाव का वरदान देते। अर्थात समर्थ वही कर्म होते हैं, वही संकल्प होते हैं, वही बोल होते हैं जो विश्व कल्याण अर्थ, सर्व आत्माओं के कल्याण अर्थ हो। तो सर्व के कल्याण की भावना हो, पिता परमात्मा की स्मृति हो, फिर कोई कर्म हो, संकल्प हो, बोल हो, तो वही बाबा कहते व्यर्थ को समाप्त कर देती है, जिसके लिए बाबा हमें विधि देते हैं, अपनी एक एक श्रीमत देते हैं। आज बाप दादा ने हम बच्चों का अटेंशन खिंचवाया महावाक्य में। महाशिवरात्रि मनाना अर्थात प्रतिज्ञा करना, व्रत लेना और बलि चढ़ना।
महाशिवरात्रि मनाना अर्थात प्रतिज्ञा करना, व्रत लेना और बलि चढ़ना। तो बाबा ने हम बच्चों को आज विशेष ज्योति स्वरूप आत्मा कहा कि आज महाज्योति बाप अपने ज्योति बिंदु बच्चों से मिलने आए हैं। दिव्य ज्योति बाप दिव्य ज्योति आत्माओं से मिल रहे हैं। यह अलौकिक मिलन चमकते हुए रूहानी सितारों का कितना बड़ा संगठन बाबा देख रहे हैं। और बाबा कहते आप सभी भी इस दिव्य तारा मंडल में अपना चमकता हुआ बिंदु स्वरूप देख रहे हो, अर्थात स्वयं को आत्मा चमकती मणि बिंदु ज्योति स्वरूप अनुभव कर रहे हो। तो बाबा कहते महाशिवरात्रि है, शिव ज्योति के साथ आप अनेक ज्योति बिंदु शालिग्राम हो। दोनों के मिलन को बाप दादा कहते महाशिवरात्रि। बाप दादा कहते एक तो बाप के आगे प्रतिज्ञा करते और दूसरा बाप के प्यार में व्रत रखते, क्योंकि प्यार और खुशी में सब भूल जाते हैं, इसलिए व्रत रखते हैं। खुशी की खुराक खा लेते हैं तो दूसरी खुराक की आवश्यकता नहीं होती। मिलन की खुशी के कारण व्रत रखते हैं। व्रत खुशी की भी निशानी है और व्रत रखना अर्थात प्यार में त्याग भावना, कुछ छोड़ना अर्थात त्याग भावना की निशानी। तीसरी बात बाप दादा ने बताई शिवरात्रि अर्थात बलि चढ़ना। यादगार रूप में तो स्थूल बलि चढ़ाते हैं, लेकिन होना मन बुद्धि और संबंध से समर्पित होना है। तो वास्तविक बलि बाप दादा कहते मन बुद्धि और संबंध से समर्पित होना, अर्थात पुरानी देह से, पुराने देह के संबंध से, सुख सुविधा के साधनों से उपराम होकर अपना तन मन धन समय संकल्प सब कुछ बाबा पर अर्पण कर देना, यही बाबा कहते वास्तविक बलि चढ़ना है। प्रतिज्ञा की गुह्य परिभाषा बाप दादा ने बताई, कहना और करना दोनों समान, कहना और करना दोनों समान। सभी ने पहले बाप दादा को सबसे बड़े ते बड़े बर्थडे का गिफ्ट दिया, प्रतिज्ञा अर्थात श्रेष्ठ संकल्प का दिया। तो बाप दादा भी सभी बच्चों को गिफ्ट की thanks दे रहे हैं। गिफ्ट में दी हुई प्रतिज्ञा सदा स्मृति से समर्थ बनाती रहेगी। पहले से ही यह नहीं सोचो कि प्रतिज्ञा करते तो हैं लेकिन पता नहीं चल सके या नहीं।
तो बाप दादा यही श्रीमत देते कि सदा प्रतिज्ञा को स्मृति में रखो, यह भी स्मृति में रखो कि हम पूरा पूरा बलि बाप दादा पर चढ़े हैं। अच्छा, ओम शांति।